ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचाईता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है कलिक ऐसा पावन परवाने वाला है जिसकी प्रतिक्षा हर तंत्रिक करता है क्योंकि यही वो रात है जिस दिन बिना मुहरत देखे कोई भी यतने आप करेंगे वो संपूर्ण हो जाएगा कोई नक्षत्र नहीं, कोई तिथी नहीं, कोई वार नहीं, बस जो साधना आपको करनी हो लग जाएए उसमें और बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि गुर्देव कुछ ऐसा कीजिए कि जीवन में परिवरतन आ जाए कई लोग ऐसे भी होते जिनके जीवन में सुख नहीं होता, लक्षिरीज नहीं होती और भोतिक सुखों की कामना में वो यहां वहां भटकते रहते हैं तो उनके लिए मैं आज ऐसा गुप्त साधना लेकर आए हूँ, एक ऐसी साधना है जिससे कि आप माभगवती को अपने कुल में स्थापित कर सकते हैं एक ऐसी सिद्धी जो कि माभगवती को आपके जन्म जन्मानतर तक आपके कुल में स्थापित कर देगी अर्थार्थ माभगवती स्तिर रूप से आपके कुल में आ जाएंगी और आपको किसी भी तरह की धन से रिलेटेड कोई परिशानी नहीं होगी माभगवती को प्रसंद करने के बहुत सारे उपाएं हैं लेकिन दिवाली के रात में अगर आप ये छोटा सुपाई करते हैं तो माभगवती स्वयता ही आपके कुल में विराजमान हो जाएंगी और आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपकी मनों कामना एक कौन पूर्ण कर रहा है और जो देवी हैं वो बैगराउंड में सारे काम करती रहेंगी आप अचंबित होगा कि आपकी एक छोटी सी साधना ने ये कैसा परिवर्तन कर दिया तो आप अगर इस साल को आप एक बहतरीन साल बनाना चाहते हैं तो ये छोटी सी साधना कीजिए और इसके बाद देखिए माभगवती किस तरह से आपके जितने भी दुख हैं सारे दूर कर देती हैं तो आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से माभगवती को अपने कुल में स्थापित करें उनकी प्रान प्रतिष्ठा करें, किस तरह से आप मा भगवती का आशिरवात प्राप्त कर सकते हैं सबसे पहले तो ऐसे कीजेगा कि अश्ट धातू से निर्मित मा भगवती की कोई ऐसी मूर्ति लाईए जो कि कहीं से भी खंडित ना हो, बिल्कुल ठीक ठाक हो कहीं से भी टूट फूट अगर उसमें होगी तो वो प्रतिष्ठा के काम में नहीं आएगी तो ऐसी अश्ट धातू से बनी हुई या पीतल से बनी हुई ये दो चीज़े जो हैं पीतल से हो, ब्रास से हो और अश्ट धातू से हो ये भी चल जाएगी कि सबसे पहले शुद्धी करण मंत्र बोलिएगा, उसके बाद माभगवती को गंगाजल से सनान कराईएगा और जब आप मूर्ती खरीदे तो उसमें सबसे पहले आपको ये देखना है कि माभगवती की जो मूर्ती है उसमें वो आपको आशिरवात दे रही है एक हाथ उनका उठाओना चाहिए ऐसी मूर्ती आपको लेने हैं उसके बाद शुद्धी करण कीजेगा मूर्ती का गंगाजल से सनान कराईएगा फूल नवैद, मिठाईयां ये सब माभगवती को चड़ाईएगा और इसके बाद जो है एक गुप्त मंतर में आपको दूँगा जो कि मैं यहाँ पर नहीं बता पाऊँगा उस मंतर से माभगवती की प्रतिष्ठा कीजेगा पूरी रात या फिर तीन चार घंटे आपको ये मंतर बोलना है माभगवती की उस प्रतिष्ठा के सामने उस मूरती के सामने तो होगा ये कि माभगवती स्वेता ही उस मूरती में वास करने लग जाएगी और जब प्रतिष्ठा हो जाए तो इसके बाद कभी भी माँ भगवती की इस मूरत को अकेले ना छोड़िएगा बस यूँ समझेगा कि इस मूरती में देवी का वास हो गया है रोज सुबह शाम इनको दीपक दिखाना होगा धूप नवैदे चड़ाना होगा तब ही जाकर ये फलित होंगी यदि आपने ये काम करना छोड़ दिया तो जो रिजल्ट है वो नेगटिव भी आ सकते हैं तो मंत्र के लिए मुझे कॉल किजेगा 999-284-1625 पर और सारी विधी में आपको बताऊंगा किसी भी तरह की जानकारी के लिए मुझे कॉल कर सकते हैं धन्यवाद